आप में से कई लोगों के सवाल रहते हैं कि क्या ये जितने राष्ट्रीय उद्यान हो गए, फिर चाहे आपके वन्यजीव अभ्यारण्य हो गए, या फिर आप देखते होंगे कि बायोस्फीयर रिजर्व हो गए, क्या इन सभी को याद रखना जरूरी है? तो देखिए, मुझे लगता है कि सभी राष्ट्रीय उद्यान हो, फिर चाहे आपके वन्यजीव अभ्यारण्य हो, इन सबको याद रखना रख पाना मुमकिन नहीं होता है। और आप देखते हैं इसी तरह की जितने सारे देश हैं दुनिया में, क्या सभी के बारे में विस्तार से जानकारी याद रखना मुश्किल मतलब आसान है? बिल्कुल नहीं। देखिए, आपकी परीक्षाओं में वही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो करंट में किसी न किसी कारण से चर्चा में रहता है, और तो इसीलिए आप लोग देखा करिएगा कि इनमें से कौन लास्ट साल चर्चा में रहा है और उसी के बारे में आप लोग विस्तार से थोड़ा जान लिया करिएगा, और उन्हीं से आपके क्वेश्चंस भी उन्हीं से पूछे जाते रहते हैं। और हाँ, इतना कर सकते हैं आप लोग कि आपके राज्य में जितने भी राष्ट्रीय उद्यान हैं या फिर आपके अभ्यारण्य हो गए, वन्यजीव अभ्यारण्य, या फिर आपके जो बायोस्फीयर रिजर्व हो गए, इनके बारे में याद रख लीजिए, ठीक है। और बाकी देश देश में जो भी चर्चा में रहते हैं उनके बारे में याद रखा करिएगा, ठीक है। अभी क्यों बोल रहा हूं ऐसा, क्योंकि आपने देखा होगा कि सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व में आग लगी हुई है और बहुत बड़ी आप देख सकते हैं कि नुकसान भी वहां देखा गया है। तो ये देखिए चर्चा में आ चुका है और आने वाली परीक्षाओं में आपकी क्वेश्चंस भी इससे बन सकते हैं, बिल्कुल बन सकते हैं, ठीक है। तो ये आखिर है कहाँ? देखिए उड़ीसा में है। उड़ीसा कहाँ है? तो ये देख रहे हैं आप लोग कि ये हमारी प्यारी पृथ्वी और ये है हमारा प्यारा एशिया। इसमें आप देखेंगे ये है हमारा प्यारा भारत। और भारत के पड़ोसियों की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि श्रीलंका हमारा पड़ोसी है, म्यांमार भी हमारा पड़ोसी है, बांग्लादेश भी हमारा पड़ोसी ही है, भूटान हो गया, नेपाल, ऊपर आप देखेंगे चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये है हमारा प्यारा बीच में भारत। नीचे आप देखेंगे ये अरब सागर हो गया, बंगाल की खाड़ी और लक्षद्वीप सागर, नीचे हिंद महासागर, जिसका नाम हमारे ही देश के नाम पर एक तरह से पड़ा हुआ है। ये आप देखेंगे ये है उड़ीसा, ठीक है। यहाँ आप लोगों को अच्छे से दिखाई देगा। देखिए ये है उड़ीसा, इसकी राजधानी है भुवनेश्वर, ठीक है, इसी की बात कर रहा हूँ। तो इसकी उड़ीसा के बारे में भी कुछ पॉइंट याद रखिए, इनसे भी आपका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है चर्चा में, इसलिए तो याद रखिए इसकी स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1950 को, ठीक है। और यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो एक सौ सैंतालीस सीटें देखने को मिलेगी। राज्यसभा सीटों की बात करें तो 10 सीटें देखने को मिलेगी। लोकसभा सीटों की बात करें तो आपको यहाँ 20 सीटें देखने को मिलेगी, ठीक है। यही पॉइंट आपको याद रखना है। अगर इससे सटे हुए राज्यों की बात करें हम तो इसकी बंगाल की खाड़ी से तो सीमा लगती ही है, पश्चिम बंगाल से भी इसकी सीमा लगती है, झारखंड से भी इसकी सीमा लगती है, छत्तीसगढ़ से भी इसकी सीमा लगती है और आंध्र प्रदेश से भी इसकी सीमा लगती है। तो ये ये भी आप लोगों को याद रखना है।
हाल ही में क्या हुआ कि उड़ीसा के सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व में भीषण आग की घटना देखी गई है। हालांकि इस बायोस्फीयर का मुख्य क्षेत्र आग से अछूता था, फिर भी इस प्रकार की आग से इसकी समृद्ध जैव विविधता को नुकसान पहुंच रहा है। अगर सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट की बात करें तो इसका सिम, सिमलीपाल नाम सिमुल सिल्क कॉटन के पेड़ से लिया गया है, इसी के नाम पर इसका नाम पड़ा है। आधिकारिक रूप से टाइगर रिजर्व के लिए इसका चयन 1956 में किया गया था और जिसको वर्ष 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल किया गया। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सिमलीपाल को बायो रिजर्व को एक तरह से आपका प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत कब लाया गया था? 1973 में। भारत सरकार ने जून उन्नीस सौ चौरानवे में इसे एक जैवमंडल रिजर्व क्षेत्र भी घोषित किया था और यह बायोस्फीयर रिजर्व वर्ष 2019, माफ करिए 2009 से यूनेस्को यूनेस्को के विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व का हिस्सा है। और यह सिमलीपाल कुलडीहा हथगढ़ हाथी रिजर्व का हिस्सा है, जिसे मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इसमें तीन संरक्षित क्षेत्र यानी कि सिमलीपाल टाइगर रिजर्व, हथगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य और कुलडीहा वन्यजीव अभ्यारण्य शामिल है। इसकी अगर अवस्थिति की हम लोग बात करें तो यह उड़ीसा के मयूरभंज जिले के उत्तरी भाग में स्थित है। याद रखिए उड़ीसा का जो मयूरभंज जिला है इसमें पड़ता है, जो भौगोलिक भौगोलिक रूप से पूर्वी घाट के पूर्वी छोर में देखने को मिलेगा। इसकी अगर क्षेत्रफल की बात करें तो यह जैवमंडल 4374 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, जिसमें 845 वर्ग किलोमीटर का कोर क्षेत्र यानी कि बाघ अभ्यारण्य और 2129 वर्ग किलोमीटर का बफर क्षेत्र और 1400 यानी कि 1400 वर्ग किलोमीटर का संक्रमण क्षेत्र देखने को मिलेगा। इसमें अगर हम वनस्पतियों की बात करें तो सिमलीपाल में दस सौ छिहत्तर फूलों की प्रजातियां देखने को मिलेगी और आर्किड की एक सौ माफ करिए छियानवे प्रजातियां देखने को मिलेगी। इसमें उष्णकटिबंधीय अर्ध सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन और शुष्क पर्णपाती पहाड़ी वन और विशाल घास के मैदान मौजूद हैं। जनजातियों की बात करें तो इस बायोस्फीयर रिजर्व में क्षेत्र में दो जनजातियां भी आपको देखने को मिलेगी, इनसे भी आपका क्वेश्चन बन सकता है। पहली है आपका इरेंगा इरेंगा खारिया, ठीक है, और दूसरा है मैन कार्डियास निवास करती। इन दो जनजातियों को भी आप लोग याद रखिए। जो भारत जो आज भी पारंपरिक कृषि गतिविधियों यानी कि बीज और लकड़ी का संग्रहण के माध्यम से अपना खाद्य संग्रहण करती रहती हैं, ठीक है। वन्यजीव की बात करें तो सिमलीपाल बाघों और हाथियों सहित जंगली जानवरों की विस्तृत श्रृंखला का निवास भी स्थान भी है। इसके अलावा यहाँ देखेंगे आप लोग की पक्षियों की 304 प्रजातियां, उभयचरों की 20 प्रजातियां और सरीसृप की बासठ प्रजातियां आपको निवास करती हैं यहाँ, ठीक है।
बगना वनाग्नि के प्रति सुवेदता की बात करें कि किस कारण लगी होगी, तो देखिए एक तो प्राकृतिक कारण होता है। इस क्षेत्र में प्रकाश या बढ़ते तापमान जैसे प्राकृतिक कारण वनाग्नि यानी कि आग लगने का कारण हो सकते हैं। दूसरा है आपका मानव निर्मित कारण। शिकारियों द्वारा जंगली जानवरों का शिकार करने के लिए आग का प्रयोग किया जाता है, जो वनाग्नि के कारण हो सकता है, यानी कि आग लगने का कारण हो सकता है। ठीक है, अगर हम बात करें कि समन रणनीतियों की, इसके उपाय क्या किए जाते हैं, तो इन रणनीतियों में आग की आशंका वाले दिनों की भविष्यवाणी करना, इस क्षेत्र के समुदायों के सदस्य के साथ मिलकर आग की घटना को कम करने के लिए कंट्रोल फायर फायर लाइन का निर्माण, सूखे वायु बायोमास का हटाना और शिकारियों पर कार्रवाई करना आदि शामिल भी है। जंगल में कंट्रोल फायर लाइन जो कि वनस्पतियों से रहित होती है और आग को फैलने से फैलने से रोकने में मदद भी कर सकती है। उड़ीसा के अगर अन्य प्रमुख संरक्षित क्षेत्रों की बात करें तो इसमें आपका राष्ट्रीय उद्यान भी देखने को मिलेगा। भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, इस उद्यान में देश में लुप्त प्राय खारे पानी के मगरमच्छों का सबसे बड़ा समूह निवास भी करता है। तो याद रखिए भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान ये क्यों चर्चा में रहता है? ये इसलिए चर्चा में रहता है कि देश में जो लुप्त प्राय खारे पानी के मगरमच्छ, इनका बड़ा समूह यहाँ देखने को मिलेगा। अगर वन्यजीव अभ्यारण्यों की बात करें हम लोग तो यहाँ आपको बदरमा वन्यजीव अभ्यारण्य भी देखने को मिलेगा। ये क्यों चर्चा में है, ये मतलब किस कारण से चर्चा में रहता है या किस कारण से प्रसिद्ध है, तो याद रखिए यह आर्द्र साल वनों की उपस्थिति के लिए जाना जाता है। फिर है आपका चिल्का नल बग, बात करिए नल वन वन्यजीव अभ्यारण्य। चिल्का झील एशिया की सबसे बड़ी और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी झील है, आप सभी लोग भी जानते होंगे। फिर है आपका हथगढ़ हथगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, सालंदी नदी इस अभ्यारण्य से होकर गुजरती है। फिर है आपका बैसी बैसीपल्ली वन्यजीव अभ्यारण्य, यह बाघों, तेंदुआ और हाथियों और कुछ शाकाहारी जानवरों जैसे चौ चौसिंगा की एक महत्वपूर्ण संख्या के साथ बड़ी मात्रा में साल वन से आच्छादित है। और फिर है आपका कोटगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, यहाँ आपको देखने को मिलेगा कि घास के मैदानों के साथ साथ घने घने पर्णपाती वन भी आपको देखने को मिलेंगे। फिर है आपका नंदनकानन वन्यजीव अभ्यारण्य, यह विश्व में सफेद बाघों और मैनेलिस्टिक टाइगर का पहला प्रजनन केंद्र भी है। फिर आप देखेंगे लखारी घाटी वन्यजीव अभ्यारण्य, यह अभ्यारण्य हाथियों की बड़ी संख्या निवास करती है यहाँ। फिर आपका गहीर माथा समुद्री वन्यजीव अभ्यारण्य, यह हिंद महासागर क्षेत्र में एक बड़ा सामूहिक प्रजनन केंद्र और उड़ीसा का एकमात्र कछुआ अभ्यारण्य है। और ओलिव रिडले कछुए गहिर माथा के तट पर प्रजनन के लिए दक्षिण प्रशांत प्रशांत की यात्रा कर यहाँ आते हैं। तो यही कहानी है आपकी उड़ीसा के जो भी आपके अन्य राष्ट्रीय उद्यान हो गए या वन्यजीव अभ्यारण्य हो गए उनकी, और सिमलीपाल के बारे में जरूर याद रखिए, इससे क्वेश्चंस बन सकता है। एक और आप लोगों को याद रखना होगा कि आखिर बायोस्फीयर रिजर्व होते क्या हैं, इस तरह के क्वेश्चंस भी बन जाते हैं। इनका क्या मतलब क्या आधार होता है, किन आधारों को ध्यान में रखते हुए एक तरह से इन्हें बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया जाता है। तो याद रखना चाहिए आपको कि बायोस्फीयर या फिर जैव मंडल रिजर्व वन्यजीवों एवं प्राकृतिक संसाधनों की सुरक्षा, रखरखाव, प्रबंधन या पुनर्स्थापन इन टू इन सीटू संरक्षण विधि के तहत किया जाता है। और इसके अतिरिक्त यह है बायोस्फीयर रिजर्व प्राकृतिक और सांस्कृतिक परिदृश्य का भी प्रतिनिधित्व भी करता है। और इन्हें तीन भागों में विभाजित किया जाता है, कोर क्षेत्र, बफर क्षेत्र और संक्रमण क्षेत्र। अगर कोर क्षेत्र की हम लोग बात करें तो ये काफ़ी संवेदनशील होता है और यहाँ मानवीय गतिविधियों की अनुमति नहीं होती है, यानी कि लोगों के जाने की अनुमति नहीं होती है। फिर आपका होता है इसमें बफर क्षेत्र, कोर क्षेत्र और संक्रमण क्षेत्र के बीच में स्थित होता है, यहाँ वैज्ञानिक अनुसंधान की अनुमति दी जाती है। फिर आपका संक्रमण क्षेत्र बायोस्फीयर रिजर्व का सबसे बाहरी हिस्सा होता है और यह सामान्यतः एक सीमांकित क्षेत्र नहीं बल्कि सहयोगात्मक क्षेत्र है। इस क्षेत्र के अंतर्गत मानव बस्तियां भी आपको देखने को मिलेंगी, फसल भूमि दे, देखने को मिलेगी, प्रबंधित जंगल, मनोरंजन का क्षेत्र और अन्य आर्थिक उपयोग वाले क्षेत्र देखने को मिलेंगे। और एक बात और याद रखिए कि उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ छियासी में स्थापित नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व था। कौन सा? नीलगिरी, ठीक है, ये 1986 की बात है। यूनेस्को ने बायोस्फीयर रिजर्व की शुरुआत प्राकृतिक क्षेत्र में विकास और संरक्षण के बीच संघर्ष को कम करने के उद्देश्य से की थी। बायोस्फीयर रिजर्व का चुनाव राष्ट्रीय सरकार, राष्ट्रीय सरकार द्वारा किया जाता है, जिसमें यूनेस्को और, और मानव यूनेस्को के मानव और बायोस्फीयर रिजर्व कार्यक्रम के अंतर्गत तय न्यूनतम मापदंड पाए जाते हैं और वे बायोस्फीयर रिजर्व के वैश्विक नेटवर्क में शामिल होने के लिए निर्धारित शर्तों का पालन भी करते हैं, ठीक है, और तभी इन्हें शामिल किया जाता है। आखिर इसके अगर मानदंड की हम लोग बात करें तो प्रकृति संरक्षण के दृष्टिकोण से संरक्षित और न्यूनतम आसान क्षेत्र होना चाहिए, तब इसे आप लोग बायोस्फीयर रिजर्व घोषित हो सकता है। या फिर संपूर्ण क्षेत्र एक जैव भौगोलिक इकाई की तरह होना चाहिए और इतना बड़ा होना चाहिए कि जो पारिस्थितिकी तंत्र के सभी पौष्टिकता स्तरों का प्रतिनिधित्व कर रहे हों, जीवों की आबादी को संभाल सकें। या फिर आप देखेंगे प्रबंधन प्राधिकरण को स्थानीय समुदायों की भागीदारी सहयोग सुनिश्चित करना चाहिए ताकि जैव विविधता के संरक्षण और सामाजिक आर्थिक विकास को आपस में जोड़ते समय प्रबंधन और संघर्ष को रोकने के लिए उनके ज्ञान और अनुभव का लाभ उठाया जा सके। या इसके लिए और भी मापदंड हो सकते हैं कि वह क्षेत्र जिनके पारंपरिक आदिवासी या फिर ग्रामीण स्तरीय जीवन यापन के तरीकों को संरक्षित रखने की क्षमता हो ताकि पर्यावरण का सामंजस्यपूर्ण उपयोग किया जा सके। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए एक तरह से इसे बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किए जाते हैं, ठीक है। और याद रखिए जब भी इस तरह के जब भी चर्चा में रहे किसी भी कारण से, तो उसी के बारे में थोड़ा पॉइंट आप लोग इकट्ठे कर लिया करिएगा, और उन्हीं से हो सकता है कि उन्हीं से क्वेश्चंस आ जाए, ठीक है। और सभी को याद रखना मुश्किल होता है, अगर हो सकता है कि अगर आप याद रख सकते हैं तो रख लीजिएगा, इसमें भी कोई दोहरा नहीं है, ठीक है।